बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ आपकी टीचर साइमा नाज़। हम आज जो टॉपिक डिस्कस करेंगे उसका टाइटल है significants digits. Student, significants digits के बारे में मैं आपको बताऊंगी कि पॉइंट के बाद हम कितने डिजिट्स को काउंट कर सकते हैं या इनके रूल्स क्या हैं, ये किस मुताबिक इनके करैक्टरिस्टिक क्या हैं, हम इनको किस तरह डिस्कस करेंगे। फर्स्ट मैं आपको बताती हूँ कि जो significant digits in a number are those represent accurate and meaningful information. जो हमारे पास significant digits होते हैं वो हमारे पास एक्यूरेट एंड मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन देते हैं। द नंबर अगर मैं ले रही हूँ 35 representing a continuous variable has two significant digits. मैंने आपको पहले बताया इसमें थोड़ा सा कि जो significant digits होते हैं वो आपको एक्यूरेट एंड मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन देते हैं। वो आपको क्या दे रहे होते हैं? एक्यूरेट एंड मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन आपके पास आ रही होती है। फॉर एग्जांपल अगर मैं ले रही हूँ, अ, द पॉइंट 35, तो इस 35 में हमारे पास कितने हैं? टू significant digits हैं। अब मैं इनके रूल्स आपको साथ साथ बताती जाऊँगी। इसमें कितने हैं? टू significant digits आ रहे हैं 35। तो significant digits को मेन यूज़ करने का मकसद ही यही है कि ये हमें बहुत ज़्यादा एक्यूरेट और मीनिंगफुल रिजल्ट देते हैं, क्योंकि इससे पिछले टॉपिक में हमने एरर्स ऑफ मेजरमेंट पढ़ा था और उसमें भी हमने यही पढ़ रहे थे कि अगर एक स्टूडेंट्स की अगर हम वेट 60 काउंट कर रहे हैं तो हो सकता है वो 60 हो ही ना, वो या तो 59.5 हो या 60.5 हो, तो वो जो डिफरेंस होता है ना वो, अ, significant digits के ज़रिए है बहुत अच्छी तरह एक्यूरेट और मीनिंगफुल, अ, जो है वो हम कंक्लूड कर सकते हैं। अब इसका जो पहला पॉइंट है, हम कहते हैं कि zero are significants if they follow a decimal point and conclude a number. For example the measurement 2.500 has 4 significant digit. हमारा पहला रूल्स जो है वो हम कहते हैं कि अगर हमारे पास रिजल्ट है 2.500, अगर हमारे पास ज़ीरो यहाँ आ रहे हैं विद सिग्निफिकेंट लास्ट में, तो इसमें हम कहते हैं कि हमारे पास कितने significant digits हैं, हम इसको कंक्लूड करें कि हमारे पास 4 significant digits हैं। कितने हैं? 4, 1 2 3 4। तो ये हमारे पास पहला रूल आ जाता है। सेकंड में अगर हम कहते हैं कि zero are non significant when they follow a decimal point but commence a number, for example the measurement. अगर हम कहते हैं कि सिग्निफिकेंट डिजिट में 0.04 आ जाता है, या हम सेकेंड एग्जांपल, अ, ले लेते हैं कि point double zero two three सेवन। तो अब हम इसमें क्या कहते हैं कि कितने significant digit हैं। यहाँ जो ज़ीरो थे वो इस लास्ट में आ रहे थे इस पॉइंट से पहले, तो इसको हम कहते हैं कि ये फोर significant digits है जिनमें हम ज़ीरो इंक्लूड कर रहे थे। बट यहाँ अगर ये इस साइड पे पहले आ जाते हैं, राइट साइड पे अगर लेफ्ट साइड पे आ रहे हैं, तो इसमें हम कहते हैं कि इसमें सिर्फ एक significant digits हैं और इसमें थ्री सिग्निफिकेंट्स। तो ये रूल भी है एक तरह का कि पहले में फर्स्ट significant digits हैं और सेकंड में हमारे पास कितने हैं, थ्री significant digits हैं। Then next हम थर्ड में कहते हैं कि zeros are always significants when occur with a series of significants, कि अगर हम कहते हैं कि ज़ीरो मिड में ले रहे हैं, फॉर एग्जांपल अगर मैं ले रही हूँ ट्वेंटी पॉइंट थ्री, ठीक है, टू ज़ीरो पॉइंट थ्री ले रही हूँ, और अगर मैं ले रही हूँ कि वन पॉइंट डबल ज़ीरो वन, तो फिर हमारे पास क्या होगा कि इसके significant digits जो हैं वो भी थ्री significant digits हैं, और इसमें कितने हैं, वन टू थ्री फोर, तो इसमें क्या है, फोर significant digits इंक्लूड हो रहे हैं। अगेन मैं आपको बता रही हूँ कि significant digits में हम किस चीज़ को इंक्लूड करें। अगर ये एक तो एक्यूरेट और मीनिंगफुल हमें इंफॉर्मेशन देता है। फॉर एग्जांपल अगर मैंने थर्टी फाइव ली है तो इसमें मेरे पास कितने significant digits हैं, three and five, two significant digits हैं। इसी तरह अगर मेरे पास ज़ीरो लास्ट में राइट साइड पे आएंगे तो हम इसको इंक्लूड करेंगे इन significant digits में, तो ये क्या आ जाएगा, टू पॉइंट फाइव डबल ज़ीरो जो मैंने एग्जांपल दी है, इसमें हमारे पास फोर significant digits हैं। अगर यही ज़ीरो मेरे पास राइट साइड पे नहीं आ रहे बल्कि लेफ्ट साइड पे आ रहे हैं और विद डेसिमल पॉइंट के बाद आ रहे हैं, तो इसको हम significant digits में काउंट नहीं करेंगे। जिस तरह कि मैंने आपको एग्जांपल दी कि पॉइंट ज़ीरो फोर, तो इसमें सिर्फ हमारे पास एक significant digits है, और अगर इधर आ रहा है कि point triple zero two three seven, तो इसमें हमारे पास थ्री significant digits हैं। अगर यही ज़ीरो आपके पास मिड में आ रहा है, वो बेशक पॉइंट से पहले हो या पॉइंट के बाद हो, तो वो आपका जो है significant digits में इंक्लूड हो रहा है। जिस तरह टू ज़ीरो पॉइंट थ्री जो है वो थ्री significant डिजिट रखता है, वन पॉइंट डबल ज़ीरो वन जो है वो फोर significant digits रखता है। अब इसी तरह आ, हमें कुछ चीज़ें इसमें याद भी रखनी चाहिए कि अगर significant digits जो हैं not disturb by the location और द डेसिमल पॉइंट, कि ये कभी भी किसी भी लोकेशन या डेसिमल पॉइंट के ज़रिए डिस्टर्ब नहीं हो सकते। अब इसमें कुछ चीज़ें हमने रिमेंबर रखनी है। रिमेंबर हमने क्या रखनी है, सबसे पहले अगर मैं डेसिमल पॉइंट की जगह चेंज कर देती हूँ सिग्निफिकेंट्स में और लोकेशन चेंज कर देती हूँ तो significant digits कभी भी डिस्टर्ब नहीं होंगे। फॉर एग्जांपल अगर मैं ले लेती हूँ एग्जांपल जो है कि मैं ले रही हूँ टू सिक्स नाइन है, फिर मैं लेती हूँ टू सिक्स पॉइंट नाइन है, फिर लेती हूँ टू पॉइंट सिक्स नाइन है, या मैं ले रही हूँ zero point zero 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 two six nine है। तो इनमें significant digits क्या हैं, इसमें भी थ्री significant digits हैं, इसमें भी थ्री significant digits हैं और इसमें भी थ्री significant digits हैं। और इस प्रॉपर्टी सेकंड, सेकंड वाली प्रॉपर्टी को देखते हुए इसमें भी हमारे पास थ्री significant digits हैं। तो ये जितने भी नंबर हैं अगर इनका डेसिमल पॉइंट चेंज कर दो या लोकेशन चेंज कर दो तो ये कभी भी significant digits नंबर जो हैं वो अपनी जगह नहीं करते और इस पर इफेक्ट नहीं पड़ता है। <clears throat> देन हम कहते हैं in case of discrete data which are generated by process of counting, the number of significant digits is considered indefinite because the level of accuracy cannot be improved. For example, the number 15700 has the indefinite significant digits. ये डिस्क्रीट data के बारे में बताया गया। डिस्क्रीट और कॉन्टिन्यूस data को हम एक्सप्लेन पहले कर चुके हैं कि डिस्क्रीट data क्या हमारे पास होता है जिसमें हमारे पास फिनाइट नंबर होते हैं, इनफिनाइट नंबर नहीं होते, और कॉन्टिन्यूस data हमारे पास क्या होता है जिसमें इनफिनाइट नंबर होते हैं। देन द नेक्स्ट रूल्स हमारे पास क्या है कि the rules regarding the determination of number of significant digits are applicable to continuous variable. ये जो रूल्स हैं जिनको significant digits के लिए हम यूज़ कर रहे हैं ये हमेशा एप्लीकेबल होंगे आपके पास Continuous variables. और Continuous variables क्या होते हैं कि जिनमें कोई गैप नहीं होता है, वो तमाम पॉइंट को साथ कवर करते हुए चलते हैं। तो उसको जिस तरह मैंने एग्जांपल दी थी आपको टेम्परेचर की, तो वेट की, ये जो हमारे पास होते हैं ये Continuous variables को लेते हुए चलते हैं। rounding of a number, फिर हम rounding of number अगर हम करते हैं तो उसके लिए भी हमारे पास कुछ रूल्स हैं जो कि थ्री रूल्स हैं। rounding of number, अब rounding of number क्या होता है, क्योंकि हम ले ही significant digits रहे हैं तो इसमें हमारे पास थ्री प्रॉपर्टीज़ होंगी rounding of number के लिए भी। फर्स्ट अगर हम कहते हैं कि आ, हमारे पास the last significant digits is increased by 1 if the first digit of remainder to be dropped, uh, dropped is more than 5 or 5 followed by digits not all which is 0 the numbers 2। अब मैं आपको इसको एग्जांपल से समझाती हूँ कि अगर हमारे पास two point one four one four five double zero one number है और सेकंड में नंबर ले लेती हूँ कि five point three double seven one, ये एग्जांपल मैं ले रही हूँ। फर्स्ट आप rounding of number में आपके पास फर्स्ट रूल भी बता रही हूँ, विद एग्जांपल समझा रही हूँ कि अगर हमारे पास जो डिजिट है वो क्या हो, फाइव हो या फाइव से ज़्यादा हो, ठीक है, और जो हमारे पास सेकंड नंबर हो वो फाइव से लेस हो, तो जो हमारे पास अगर फाइव है उसके बाद या फाइव से ज़्यादा नंबर है तो उस नंबर को हम इसमें ऐड करके बाकी सबको ख़त्म कर देते हैं। जिस तरह अभी हमारे पास क्या था, Two point one four five double zero one था। अब मैं इस सबको ख़त्म कर देती हूँ, ये जो फाइव है इसको रिमूव करके इसमें ऐड कर रही हूँ, तो मेरे पास क्या आ जाएगा टू पॉइंट वन फाइव, बस एक्यूरेट आंसर significant digits में आ जाएगा। अब इसी तरह जो हमारे पास थ्री है, थ्री क्या है कि ग्रेटर देन फाइव है ना, सेवन ग्रेटर देन फाइव है, तो इन सबको हम कटिंग करके जो नेक्स्ट है वो इसमें ऐड कर लेंगे, तो हमारे पास क्या आ जाएगा फाइव पॉइंट फोर जो है वो एक्यूरेट एंड मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन जो है वो हमारे पास आ जाएगी। तो वो यही कह रहे हैं the last significant digits is increased by one, the जो लास्ट significant digits है उसको हम एक नंबर इंक्रीज्ड कर देते हैं। If the first digit of the, uh, remainder to be dropped is more than five और फाइव फॉलो बाय डिजिट्स, अगर हमारे पास लास्ट नंबर फाइव है या फाइव से ज़्यादा है और significant digits को हम ड्रॉप करके नेक्स्ट जो है उसमें वन ऐड करके और सिग्निफिकेंट्स एक प्रॉपर आंसर एक्यूरेट जो है मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन ले आते हैं। जिस तरह मैंने आपको एग्जांपल दी two point one four five double zero one, तो मैंने क्योंकि फोर लेस देन फाइव है और फाइव या फाइव से मोर कोई भी रकम हो तो पिछली रकम को हम ड्रॉप करके वो जो वन है उसमें नेक्स्ट में इंक्लूड कर देते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ आ जाएगा टू पॉइंट वन फाइव और यहाँ क्या आ जाएगा फाइव पॉइंट फोर, बाकी रकम जो है ड्रॉप्ड हो गई, ये हमारे पास significant digits का जो है एक्यूरेट आंसर आ जाता है। इसी तरह सेकंड प्रॉपर्टी हम क्या कह सकते हैं, the last significant digits remain unaltered, the if the first digit of the remainder to be dropped out is the four और लेस द नंबर। <clears throat> अगर यहाँ तो हमने पढ़ा कि अगर हमारे पास जो नंबर है वो, अम, फाइव है या, अ, मोर देन फाइव है तो फिर हम जो है वन नंबर ऐड करके बाकी सबको ड्रॉप कर देते हैं। लेकिन अगर हमारे पास जो नंबर है हम कह सकते हैं, अ, two point one five four one two, <clears throat> जो हम इधर ले लेते हैं number seven point three six, seven point three six two seven, तो इसमें हमारे पास नंबर क्या आएगा। <clears throat> अब हमारे पास है two point one five, two point one five है, नेक्स्ट जो नंबर है वो लेस देन फाइव है। जब लेस देन फाइव है तो उसको हम वैसे ही ड्रॉप कर देंगे, लेकिन हम नेक्स्ट डिजिट में वन ऐड नहीं करेंगे, तो हमारा क्या आंसर क्या आ जाएगा टू पॉइंट वन फाइव। ये रूल है कि अगर फ-, अ, जो, अ, हमारे पास नंबर है वो फाइव से लेस है तो फिर हम वैसे ही ड्रॉप कर देंगे, नेक्स्ट डिजिट में हम नंबर ऐड नहीं करेंगे। इसी तरह अगर हमारे पास आ रहा है सेवन पॉइंट थ्री सिक्स टू, अब देखें थ्री सिक्स के बाद जो नेक्स्ट डिजिट है वो लेस देन फाइव है, क्योंकि टू लेस देन फाइव है, तो इस वजह से हम इसको ऐड नहीं कर सकते, इसको वैसे ही ड्रॉप कर देंगे और हमारे पास जो एग्जैक्ट आंसर आ जाएगा वो सेवन पॉइंट थ्री सिक्स आ जाएगा। तो ये हमारे पास सेकंड रूल है। थर्ड रूल इस हिसाब से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि हम डिजिट्स को ड्रॉप करते हैं एग्जैक्टली फाइव पे।
लेकिन उसमें हम ऑड और इवन की वैल्यू लेते हैं। अगर हम कहते हैं कि हमारे पास जो नंबर है वो इवन, इवन है और ऑड, इसके मैं आपको बता देती हूँ। फॉर एग्जांपल अगर हम एग्जांपल के हिसाब से ले रहे हैं 4.535 और सेकंड वैल्यू ले रहे हैं 2.745, तो अब हम इसको किस तरह से डिवाइड करेंगे वो आपने देखना है। अब इसमें मेन डिफरेंस हमने थर्ड प्रॉपर्टी में क्या देखना है कि उस नंबर के बाद हमने इवन या ऑड देखना है, इवन या ऑड। इवन क्या है, अगर हमारे पास ताक अदद हैं, फॉर एग्जांपल 1 3 5 7 है 9 है, तो ये हमारे पास ऑड नंबर है। अगर हमारे पास ऑड नंबर है तो फिर हम नेक्स्ट में क्या करेंगे, ऐड करेंगे, नेक्स्ट में हमारे पास ऐड करेंगे, क्योंकि लास्ट नंबर हमारे पास यहाँ भी 5 है और यहाँ भी 5 है। फर्स्ट रूल के मुताबिक हम कहते हैं कि अगर हमारे पास 5 या मोर देन 5 है तो हम 1 ऐड करके अगली जो पिछली बाकी रकम होती है उसको ड्रॉप आउट कर देते हैं। अब अगर आपके पास यहाँ ऑड नंबर है तो आप और नेक्स्ट 5 है तो आप इसमें एक नंबर ऐड करोगे तो हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा, 4.54 आ जाएगा, और बाकी जो 5 है उसको आप ड्रॉप कर दोगे। इसी तरह अगर आपके पास इवन नंबर है, जिस तरह 2 है, 4 है, 6 है, 8 है, इस तरह के अगर नंबर हैं और नेक्स्ट पे 5 है तो फिर आप उसमें 1 ऐड नहीं करोगे क्योंकि ये एक रूल है। तो फिर आपके पास रकम क्या आ जाएगी significant digits में 2.74 आपके पास टोटल रिजल्ट आ जाएगा। तो ये जो हमारे पास 3 rounding of numbers के अम, एक प्रॉपर्टीज़ थी, करेक्टरिस्टिक्स थे, वो भी हमने डिस्क्राइब कर दिए हैं। मैं अगेन आपको बता रही हूँ, एक तो हमने significant digits को हमने, अ, पढ़ा कि ये एक्यूरेट और मीनिंगफुल रिजल्ट देता है। फिर हमारे पास रिमेंबर्स कुछ चीज़ आई, उनमें हमने मेन चीज़ क्या देखी थी कि एक तो डिस्क्रीट और कॉन्टीन्यूस रैंडम variables या data के बारे में एक्सप्लेन किया था। फिर अगर हम डेसिमल पॉइंट को चेंज कर देते हैं या उनकी लोकेशन चेंज कर देते हैं तो significant digits पे उसका कोई असर नहीं होता। जिस तरह मैंने आपको एग्जांपल दी थी कि अगर आप ले रहे हो 269 या टू सिक्स, अ, पॉइंट नाइन ले रहे हो या 2.69 ले रहे हो या अगर आप ये वाली वैल्यू ले रहे हो, आपके पास जो significant digits हैं वो इसमें भी 3 हैं, इसमें भी 3 हैं, इसमें भी 3 हैं और उसमें भी 3 हैं। Then rounding of numbers के जो मैंने आपको 3, अ, बताए हैं, करेक्टरिस्टिक्स बताए हैं, उसमें पहला करेक्टरिस्टिक मैंने आपको बत-, क्या बताया कि अगर नंबर 5 या 5 से ज़्यादा है, अगर नंबर 5 या 5 से ज़्यादा है तो हम 1 जो है वो नेक्स्ट, अ, वैल्यू में ऐड करके बाकी सबको ड्रॉप कर देते हैं। जिस तरह मैंने आपको एग्जांपल दी कि 2.145001 है, अब जो 5 है इसको हमने ड्रॉप करके इसमें ऐड किया तो हमारे पास क्या आ गया, 2.15 आ गया। इसी तरह हमने इसको भी ड्रॉप करके किया क्योंकि मोर देन 5 थी तो 5.4 आ गया significant digit. सेकंड में अगर हमने कहा था कि ये तो हो गया कि मोर देन 5, 5 और मोर देन 5 में हम ऐड कर देते हैं। अगर हमारे पास लेस देन 5 हो तो फिर हमारे पास कैटेगरी क्या आ जाती है कि फिर हम वैसे ही ड्रॉप कर देते हैं, ऐड कुछ भी नहीं करते हैं। जिस तरह फोर अब लेस देन फाइव था, इसको हमने वैसे ही ड्रॉप कर दिया और हमारे पास आंसर क्या आ गया टू पॉइंट वन फाइव। इसी तरह यहाँ हमारे पास टू था, क्योंकि टू जो है वो भी लेस देन फाइव है, इसको हमने ड्रॉप कर दिया और हमारे पास Significant Digits जो है rounding of number उसमें क्या आ गया सेवन पॉइंट थ्री सिक्स आ गया। जो लास्ट वाला था rounding of numbers में वो बहुत मेन, क्योंकि उसमें दो डिफरेंस आ जाते हैं। एक तो आपके पास आ जाता है ऑड में आ जाते हैं नंबर, एक इवन में आ जाते हैं। अगर आपके पास नंबर ऑड में है और फाइव, क्योंकि हम कहते थे फाइव होगा तो आपने एक डिजिट जो है ऐड करके बाकी सबको ड्रॉप आउट कर देना। अब यहाँ हमारे पास अगर हमारे पास ऑड नंबर्स हैं तो हमने इसमें एक ऐड कर लेना है और हमारे पास जो rounding of numbers में आंसर आना है वो क्या आ जाएगा फोर पॉइंट फाइव फोर आ जाएगा। इसी तरह अगर नंबर इवन है तो फिर आप ऐड नहीं करोगे, फिर आप फाइव को वैसे ही ड्रॉप कर दोगे और आपके पास आंसर जो आ जाएगा वो टू पॉइंट सेवन फोर आ जाएगा। स्टूडेंट, ये आज हमारा टॉपिक था Significant Digits. कल इंशाल्लाह हम कलेक्शन ऑफ data के बारे में पढ़ेंगे और प्राइमरी और सेकेंडरी data को भी ब्रीफली एक्सप्लेन करेंगे। अम, आप मुझे कमेंट्स ज़रूर देना अगर कोई प्रॉब्लम होती है उसके बारे में भी बताना। इंशाल्लाह आपको मेरा टॉपिक पसंद आया होगा। नेक्स्ट टॉपिक के लिए इंशाल्लाह कल डिस्कस करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।